दोस्तों, geography वो स्टेज है जिसके ऊपर history लिखी जाती है, जिसके ऊपर इतिहास रचा जाता है। इस वक्त की बात करें तो वापस से geography वो स्टेज प्रदान कर रहा है जिस पर इस वक्त भी इतिहास लिखा जाया जा रहा है। किसकी बात कर रहा हूं? Russia Ukraine war. क्यों ये इतना इंपॉर्टेंट है दोस्तों? यहां पे रशियन एम्पायर खतरे में है। जी हां, मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि रशिया के लिए ये मेक और ब्रेक सिचुएशन है। अगर इस वक्त वो यूक्रेन को कहीं ना कहीं वेस्ट से जिस प्रकार से उसके प्रभाव में वो जा रहा है उससे रोक देता है और वहां पे रिजीम चेंज करवा देता है, तो कहीं ना कहीं आप अगर देखें तो रशिया अपने अस्तित्व को बचा पाएगा। अन्यथा Russia is doomed. Super power छोड़िए, वो एज अ स्टेट भी नहीं सरवाइव कर पाएगा, वो बस और बस एक पश्चिम का चाटुकार बनके रह जाएगा। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं दोस्तों? सब कुछ का जवाब मैप में छुपा है। इसके सिवा क्यों ऐसा कहा जा रहा है कि आने वाले कुछ दिनों में पोलैंड में यूक्रेन के बाद अगला जो फ्रंट होगा वो पोलैंड होगा, उसके पीछे क्या कहानी है दोस्तों? वो जवाब भी मैप में छुपा है। पर जो भी है दोस्तों, रशिया के लिए अगर आप देखें तो सिचुएशन इस वक्त बड़ा ही टेंस है। और जब व्यक्ति टेंशन में होता है तो किसको याद करता है? भगवान को। दोस्तों अगर हम पुतिन की बात करें तो आप अगर देखेंगे तो वो काफी धार्मिक स्वभाव के व्यक्ति हैं, धार्मिक प्रवृत्ति है उनकी, सिर्फ उनकी नहीं, साथ में इनके जो मित्र हैं अलेक्जेंडर लुकाशेंको, इनकी भी आए दिन चर्च वगैरह जाते रहते हैं। तो अगर इनसे पूछा जाए क्या मांगते होंगे भगवान से चर्च में जाके, तो ऐसा कहा जाता है किनके द्वारा, आपको बता देता हूं, प्रिजनर्स ऑफ geography लिखी है टिम मार्शल ने। इन्होंने अपने किताब में कहा है कि अगर पुतिन कुछ मांगते होंगे भगवान से तो यही मांगते होंगे कि भगवान मॉस्को के पश्चिम, पश्चिम में, मॉस्को के वेस्ट में पहाड़ बना दे और मेरे देश को बचा दे। पर दोस्तों आपको जैसा मालूम है पहाड़ बनने में करोड़ों साल लगते हैं और पुतिन के पास इतना समय नहीं है। उनका अस्तित्व खतरे में है, उनका जो रशियन स्टेट है, जो रशियन इथॉस है, रशियन वैल्यू सिस्टम है, वो सब खतरे में है। सब कुछ वेस्टर्नाइज हो सकता है। अब आप कहेंगे क्या बात कर रहे हो भाई, खतरे में तो इसका अस्तित्व है। किसकी बात हो रही है? आप देख रहे हैं ज़ेलेंस्की की। दोस्तों बिल्कुल ज़ेलेंस्की का अस्तित्व खतरे में है, लेकिन यूक्रेन की अगर हम बात करें तो वो अपने आप में एज अ स्टेट बनके बहुत बाद में उभरा है। They were part of the same cultural value system जो रशिया का है। रादर रशिया की अगर हम बात करें तो जब वो स्लाविक लोग आए थे रहने तो उनका इनिशियल कैपिटल कीव था, पर कीव में जब रेगुलर इन्वेजन होने लगा तो वो थोड़ा पीछे हटके मॉस्को चले गए। खैर इस पर बाद में चर्चा करेंगे, पर इस वक्त मैं क्यों ऐसा कह रहा हूं कि ज़ेलेंस्की नहीं रशिया का अस्तित्व खतरे में है, रशियन वैल्यू सिस्टम हमेशा के लिए खत्म हो सकता है। दोस्तों इन सब का जवाब रशिया के मैप में छुपा है। दोस्तों यहां पे आपको मैं एक मैप दिखा रहा हूं, ये मैप है यूएसएसआर का। ये तब था जब रशिया एक सुपर पावर था यूएसएसआर के रूप में। यूएसएसआर दोस्तों और कुछ नहीं था, रशिया का ही एक तरीका था अपना डोमिनेंस को दुनिया में दिखाने का। और एक प्रकार का अगर आप देखें तो यूएसएसआर में इतने सारे देश उसका हिस्सा हुआ करते थे, Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Moldova, ये सभी के सभी अगर आप देखें तो उसका हिस्सा थे। सिर्फ इतना ही नहीं, आप अगर देखें तो उसके आगे के जो इलाके थे, Poland, Czechoslovakia, Hungary, East Germany, Romania, ये सब के सब यूएसएसआर के ही सैटेलाइट स्टेट्स थे। यानी कि दोस्तों मैं ये कह सकता हूं कि आप कुछ इतना इलाका समझ सकते हैं जो कि आप यूएसएसआर के ही कंट्रोल में मान सकते हैं। अब इतना बड़ा इलाका यूएसएसआर के कंट्रोल में था, इसलिए यूएसएसआर कहीं ना कहीं अभेद था। वेस्ट से यहां पर इन्वेजन नहीं हो सकता था। ये मैं नहीं कहता, ये यूएसएसआर का या फिर यूरोप का मैप कहता है। कैसे, आइए आपको दिखाता हूं। दोस्तों यहां पे आप ये मैप देखिए, ये फिजिकल मैप है क्योंकि रियलिटी फिजिकल मैप से पता चलती है। अब इसमें जैसा आप देख रहे हैं दोस्तों, यहां पर आप देख पाएंगे जो ये इलाका है, ये तो आप देख सकते हैं दोस्तों, these are the Alps, और उसके आसपास के ये हाई लैंड वाले रीजन्स हैं, यहाँ पे कार्पेथियन माउंटेन्स हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखिए, जो हरे रंग में आप देख रहे हैं, ये जो इलाका है दोस्तों, ये प्लेन्स हैं। अब अगर हम ये वाला इलाका देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्लेन्स क्या है, रिलेटिवली नैरो है। पोलैंड आते आते ये प्लेन क्या हो रहा है, चौड़ा होना शुरू हुआ है। यूक्रेन, वेस्टर्न यूक्रेन तक ये प्लेन और चौड़ा है। ईस्टर्न यूक्रेन आते आते ये प्लेन देखिए कितना चौड़ा है, और उसके आगे आप चले जाओगे तो दूर दूर तक केवल और केवल प्लेन ही प्लेन है। क्या ये एक पिज्जा के स्लाइस के जैसा शेप आपको देखने मिल रहा है? बिल्कुल वैसा ही है। तो अब मुझे बताइए, अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मुझे फौज डिप्लॉय करनी है तो कौन से इलाके को प्रोटेक्ट करना आसान है? यहां पे अगर मेरा बॉर्डर इतना बड़ा प्लेन्स में हो रहा होगा तो क्या मैं उसे कभी प्रोटेक्ट कर पाऊंगा आसानी से? और यहां पे मुझे थोड़े ही फौज के कॉलम खड़े करने हैं और मैं उसको हमेशा के लिए प्रोटेक्ट कर पाऊंगा। दोस्तों कुछ ऐसा ही था, आप देख सकते हैं, जब तक आप देखें तो यहां पे देख सकते हैं, यहां पे थोड़े ही फौज में आप इतने से प्लेन को बचा सकते हो। पोलैंड आते आते थोड़े और फौज को डिप्लॉय करना है, और एक बार आप रशिया के करंट बॉर्डर में आ गए जो 3200 किलोमीटर लंबा है, यहां पे लैंड के द्वारा इन्वेजन अगर हो गया तो कहीं ना कहीं मॉस्को हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। अब आप सोचेंगे इन्वेजन तो पहले भी हुआ होगा, 3200 किलोमीटर वाइड बॉर्डर है, प्लेन्स तो ऐसा ही रहा होगा, तब क्यों नहीं इन्वेजन हुआ, तब की क्या कहानी है? तो दोस्तों यहां पे आपको बताना चाहूंगा, रशिया आज तक वेस्ट से कॉन्कर नहीं हुआ है।
कई अटेम्प्ट्स किए गए हैं, कई अटेम्प्ट्स हुए हैं, हर बार प्रयास किया गया पश्चिम से मॉस्को को कब्जाने का, उस पर कब्जा करने का, लेकिन कभी सक्सेसफुल नहीं हुआ। जानते हैं कारण क्या था दोस्तों? लॉन्ग सप्लाई लाइंस। जैसे जैसे आप पीछे चलते जाते हैं सप्लाई लाइंस लंबी होती जाती है। यहां पर दोस्तों आपको मालूम होगा रशिया को इन्वेड करने वाला में से एक नेपोलियन भी हुआ करता था। नेपोलियन ने ही एक बात कही थी, an army marches on its stomach, है ना, खाली पेट जंग नहीं होती। आज के टर्म्स में इसको कहें तो फौज अपने सप्लाई लाइन पे लड़ती है। जितना लंबा सप्लाई लाइन होगा उतनी ज्यादा वल्नरेबिलिटी होगी। सप्लाई लाइन क्या हुआ? फौज फ्रंट पे खड़ी है, उसको गोली चाहिए, उसको गोला चाहिए, उसको खाना चाहिए, उसको अन्य माल रसद चाहिए, जो लोग मर रहे हैं उनका रिप्लेनिशमेंट चाहिए, वहां तक सिक्योर लाइन चाहिए कि कोई पीछे से आके ना कहीं से भी चल जाए बंदूक गोली, है ना, जंग ना हो जाए, तो उसको सिक्योर करना है। जैसे जैसे आप दूर होते जाएंगे सप्लाई लाइन लंबी होती जाएगी, ये मैनेज करना बिल्कुल कठिन हो जाता है। ये नेपोलियन भी जानते थे। उसके बावजूद 1812 में हिटलर ने 1941 में रशिया पे अगर आप देखें तो पश्चिम से इन्वेड किया। रशिया की भी स्ट्रेटेजी बड़ी सिंपल हुआ करती थी, वो जानता था long supply chain, long supply chain आप नहीं मेंटेन कर पाओगे, तो रशिया क्या किया करता था, जब जंग होती थी इस प्रकार से तो वो बुलाता था अपने जनरल को, क्या नाम था, जनरल विंटर। क्या करते थे, यहां से जैसे जैसे लड़ाई शुरू हो रही है, रशिया भी पहले यहां पे समर्स में रोका, फिर पीछे गया, यहां पे रोका, और उसके बाद विंटर्स आ गए। विंटर्स आते आते क्या हो गया, सप्लाई लाइन इतनी लंबी हो गई, वो भी जैसे जैसे पीछे गए, स्कॉच्ड अर्थ पॉलिसी, इसके अंतर्गत क्या होता था, जितना भी खाना रसद सब जलाते जाते थे कि दुश्मन के हाथ में कुछ ना लगे, उसको सब कुछ पीछे से मंगवाना पड़ेगा, इतनी लंबी दूरी से जब तक आएगा तब तक उनका जो फौजी है वो ठिठुर के ठंड में मर जाएगा खाने के बिना। शरीर गर्म रखना जरूरी है खाना खा के, उसके बिना मर जाएगा। वही होता था, यही रशिया की पॉलिसी थी। और दोस्तों आप कहेंगे अरे भाई ये तुम क्या बात कर रहे हो, दकियानूसी बातें, आज के टाइम में तो जंग एयरफोर्स से होता है, मिसाइल से होता है, सोल्जर्स का क्या काम। देख लो जाके रशिया यूक्रेन वॉर में क्या कर रही है एयरफोर्स, क्या रशिया बहुत ज्यादा प्लेन यूज कर रहा है? नहीं, मैं मानता हूं मिसाइल ड्रोन सबका यूज हो रहा है, लेकिन end of the day it is the soldiers on foot, जो थल सेना है, जो आर्मी है, वो एक्चुअल वहां पे अगर आप देखें तो आगे बढ़ रही है। फिर यूक्रेन का काउंटर ऑफेंसिव होता है तो कभी पीछे जाना पड़ता है या उनको खदेड़ना होता है। इस प्रकार से आज भी जो इन्वेजन हो रहा है, आगे हो या पीछे हो, वो ग्राउंड सोल्जर्स के द्वारा हो रहा है। नो डाउट एयरफोर्स का रोल है, मिसाइल का रोल है, लेकिन on ground soldiers are very important. इससे मुझे वो बॉर्डर का सीन याद आ गया, वो जैकी श्रॉफ और सनी देओल के बीच में बात होती है आर्मी वर्सेस एयरफोर्स वाली। लास्ट में सनी देओल कहता है आर्मी आर्मी आर्मी, तो कुछ वैसी ही बात यहाँ पर हो रही है। तो end of the day we know what is important कि भाई दोनों का कॉम्बिनेशन चाहिए, लेकिन ऑन ग्राउंड प्रेजेंस बहुत जरूरी है। इन्वेजन तो ग्राउंड से ही होगा और ग्राउंड से ही उसको पीछे भी धक्का देना होगा। तो अब यहां पर सवाल उठता है, लॉन्ग सप्लाई चेन तो अब कैसे वेस्ट मेंटेन करेगा? दोस्तों बताता हूं, पर उसके पहले आपको एक बात बताता हूं। आप यहां पर पूछेंगे अच्छा पश्चिम से नहीं पूर्व से इन्वेड कर देते हैं, आज तक सक्सेसफुल नहीं हुए। रशिया के फार ईस्ट में क्या समस्या है? कितना बढ़िया मैप दिख रहा है, इतना ज्यादा वल्नरेबल है, क्यों नहीं कूच करते? नॉर्थ से तो समझ आता है चलो बर्फ से ढका हुआ समुद्र है, कैसे इन्वेड करोगे, ईस्ट से कर देते हैं। दोस्तों ईस्ट से अगर आप इन्वेजन की बात कर रहे हैं तो ये देखिए उसका फिजिकल मैप, इस प्रकार से वो पहाड़ों से घिरा हुआ है। आप देख सकते हैं किस प्रकार से पहाड़ हैं जो इसको बचा के रखे हैं। बीच में यहाँ पे आप देखो तो यूराल्स है, यहाँ पे मॉस्को है, यहाँ पे साइबेरियन प्लेन है और बाकी यहाँ से खाली जमीन है। सप्लाई चेन नहीं मेंटेन होने वाला है। इसके सिवा पहाड़ पार करना बड़े फौज के लिए आसान भी नहीं है, तब तक काफी ऊपर में जो बैठा है वो काम तमाम कर देगा। तो हाँ, इस इलाके में जरूर लड़ाई हुई है पास में भी चाइना के साथ, लेकिन ये प्लेन वाला इलाका है। बाकी जो रशिया का हार्ट है वो यूराल्स के पश्चिम में है, इसके पश्चिम में है। ये जो इलाका है ना दोस्तों, तीन चौथाई से अधिक पॉपुलेशन रशिया की यहीं रहती है, ये पूरा का पूरा खाली है। तो यहां से अगर आप देखें तो ईस्ट से तो इन्वेड नहीं हो सकता। रशिया अगर वल्नरेबल है तो वेस्ट से है, जहां से इस वक्त यूक्रेन वगैरह जंग भी हो रही है। दोस्तों आज से नहीं, कई वर्षों से पश्चिम से रशिया पर इन्वेजन हुआ है। पोल्स आए थे 1605 में, पोलैंड से इन्वेजन हुआ था मॉस्को पे, स्वीड्स के द्वारा। स्वीडन ने चार्ल्स ट्वेल्थ के अंदर 1708 में किया, फ्रेंच नेपोलियन के अंदर 1812 में आए, जर्मन दो बार आए दोनों वर्ल्ड वॉर में। इसके सिवा अगर हम बाकी क्रिमियन वॉर वगैरह को भी इंक्लूड कर लें तो मैं कह सकता हूं आपको पिछले हर पिछले कुछ सालों में जो आंकड़ा है उसके अनुसार हर 33 साल में एक बार रशिया में इस पश्चिम वाले इलाके में, इसी रीजन में आप अगर देखें तो जंग होती है इसी इलाके में। ये जो प्लेन्स है ना, यहीं पे हर 33 साल में रशिया पर इन्वेजन होता है, जिसको रशिया भगाता है। अब तक भगाने का तरीका बड़ा सिंपल है, इन्वेजन हो रहा है, पीछे हटते जाओ हटते जाओ हटते जाओ, फाइनली विंटर आएगा, जनरल विंटर सबको साफ कर देगा, क्योंकि सप्लाई चेन टूट जाएगी। तो आप यहां पर पूछेंगे कि भाई अगर यही कहानी है तो इतना कहानी क्यों सुनाए, फिर से वही हो जाएगा, पश्चिम इस बार क्या अलग हो रहा है? तो अब तक इतिहास से क्यों नहीं सीखते हैं? जी नहीं दोस्तों, इस बार कुछ अलग हो रहा है। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं दोस्तों? नेटो ने पिछले करीबन करीब 30-32 सालों से एक स्लो रशियन इन्वेजन किया है।
Russia is already under attack. आज आपको न्यूज में आ रहा है but Russia is already under attack for last thirty years. NATO ने स्लो इन्वेजन किया है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आइए आपको बताता हूं। तो दोस्तों ये जरा मैप देखिए, ये किसका मैप है? ये बताता है कि भाई यहां तक सोवियत यूनियन और उसके वॉरसॉ पैक्ट वाले नेशन थे, बेसिकली उसके सैटेलाइट स्टेट्स थे। अगर ये सैटेलाइट स्टेट्स हैं जिनको वॉरसॉ पैक्ट में से, तो वैसे ही ये यूएस के सैटेलाइट स्टेट्स हैं जो हरे रंग में दिख रहे हैं, नेटो वाले देश हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों नेटो कंट्रीज अगर हम 1983 की बात करें तो यहां तक सीमित थे। इनका बॉर्डर कहां मिल रहा है? West Germany, East Germany. फिर क्या होता है दोस्तों, आपको मालूम है सोवियत यूनियन का फॉल होता है, गोर्बाचोव उसके अंतर्गत। और उसके बाद अगर आप देखें तो ऐसा कहा जाता है गोर्बाचोव को नेटो प्रॉमिस करता है कि भाई आखिरी हम ईस्ट जर्मनी को मिला रहे हैं, नेटो सदस्य आखिरी यही होगा, बाकी जितने भी सोवियत स्टेट्स बन रहे हैं इनमें फर्दर नेटो एक्सपेंशन नहीं होगा। रशिया कहता है ये हमें प्रॉमिस किया गया था वर्बल, और वेस्ट कहता है हमने ऐसा कोई प्रॉमिस नहीं किया। और देखिए फिर क्या होता है, धीरे धीरे आप देखिए कैसे नेटो इनलार्जमेंट होता जाता है। आप देख सकते हैं यहां पे 1990 में ईस्ट जर्मनी उसका हिस्सा बनता है, 99 आते आते पोलैंड, चेक रिपब्लिक, हंगरी इसका हिस्सा बनते हैं, 2004 में Romania, Bulgaria, Latvia, Lithuania, Estonia हिस्सा बनते हैं। और फाइनली आप देखें तो आज के टाइम में ये सभी के सभी ये सभी के सभी नेटो सदस्य हैं। ऊपर से शुरू कीजिए, फिनलैंड से बॉर्डर शुरू हुआ, लाटविया, लिथुआनिया, पोलैंड, रोमानिया, आखिरी यूक्रेन और बेलारूस है। बस एक बार यूक्रेन बेलारूस समाप्त हुआ, रशिया का बॉर्डर पूरा का पूरा एक्सपोज हो जाएगा। बेलारूस आपको मालूम है दोस्तों, लुकाशेंको प्रेसिडेंट हैं बेलारूस के, पुतिन के खास आदमी हैं। तो क्या हुआ, टॉपल हो सकता है। यूक्रेन भी ऐसा ही था दोस्तों, कई वर्षों तक यूक्रेन में जो प्रेसिडेंट रहा, जिसको वेस्ट डिक्टेटर बोलता है, वो प्रो रशिया रहा करता था। फिर क्या हुआ, यूक्रेन में मैदान रिवॉल्यूशन होता है पश्चिम के द्वारा, सीआईए के द्वारा, और उन यूरो मैदान रिवॉल्यूशन में जो रूलर था, जो प्रेसिडेंट था, उसको देश छोड़ के भागना पड़ता है। और उसके बाद पश्चिमी देश अपने अपने स्टूजेस को बैठाना शुरू किए, जिसमें ज़ेलेंस्की भी है। अब दोस्तों जब आप देख रहे हैं आने वाले दिनों में, अब आप देखिए जरा फिजिकल मैप, अब इसको जरा देख के पहचानिए। इस पिज्जा के स्लाइस में पहले अगर आप देखें 1989 तक की अगर हम बात करें तो यहां तक आप देख सकते हैं दोस्तों क्या था, यहां तक अगर आप देखें तो सोवियत कंट्रोल में था या फिर रशिया के कंट्रोल में था। अब अगर आप देखें तो रशियन कंट्रोल में बहुत कम इलाका रह गया है, इतना पूरा का पूरा इलाका में वेस्ट आ चुका है, कुछ इतने इलाके में वेस्ट आ चुका है। और अगर आप देखें तो यूक्रेन में तो जंग ही चल रही है, तो आप कह सकते हैं यूक्रेन भी इस वक्त उसी के कंट्रोल में है। तो इसी को मैं आपको बड़ा करके दिखा रहा हूं। तो अब आप देखिए जरा, जो हम कह रहे थे कि ये जो ग्रेट यूरोपियन प्लेन्स हैं, बड़े से प्लेन्स हैं, अब आप देखिए रशिया का बॉर्डर कहां तक है। यहां तक आप देख रहे हैं, दिस इज रशिया बॉर्डर, यहां पे नेटो तैयार हो चुका है। अब आप मुझे जरा बताइए, अगर यूक्रेन भी चला गया तो ये भी पूरा का पूरा प्लेन्स का हिस्सा बॉर्डर खड़ा हो जाएगा। यानी कि आप अगर देखें, यानी कि आप अगर देखें तो ये कहना बिल्कुल सही होगा कि अब रशिया लार्जली इनडिफेंसिबल रह जाएगा। आप देख रहे हैं दोस्तों, इतने बड़े इलाके में अगर प्लेन्स में उसका फ्रंट खुल गया तो आप मॉस्को कैसे बचाओगे? यहां से घुसेगा, यहां से घुसेगा, यहां से घुसेगा, वहां से घुसेगा, कहां कहां अपने फौज को तैनात करोगे? यहां पर तो आसान था, यहीं पर तैनात करते बच जाते, लेकिन अब this is point of no return. इसीलिए रशिया लगा हुआ है, यूक्रेन को तो पीछे हमें खदेड़ना होगा, कैसे भी करके यूक्रेन में सत्ता तो हटानी होगी ज़ेलेंस्की के हाथ से, टॉपल करना होगा, कीव में अपना आदमी बैठाना होगा, तभी जाके कहीं से भी मॉस्को बच सकता है। अदरवाइज इस वक्त मॉस्को बिल्कुल करीब है, रशिया के लिए लार्जली इनडिफेंसिबल है। अगर यहां तक बेलारूस और यूक्रेन उसके कंट्रोल में आ जाएगा तो इतना ही इलाका रहेगा जहां पे वो फौज डिप्लॉय करके मैनेज कर पाएगा, लेकिन इस वक्त तो बहुत मुश्किल है। और बेलारूस में भी आए दिन प्लान किया जा रहा है कैसे सत्ता टॉपल किया जाए, इसलिए कहा जा रहा है वहां पे न्यूक्लियर वेपन्स वगैरह भी तैनात किए गए हैं। इसके सिवा अब क्यों ऐसा कहा जा रहा है कि अगला जंग यूक्रेन में सरकार टॉपल होगी, पुतिन अपना आदमी बैठाएगा और उसके बाद पोलैंड में जंग होगी। अब आप समझ पा रहे हैं दोस्तों, रशिया को यहां तक पहुंचना बहुत जरूरी है। अगर यहां तक रशिया पहुंचता है तो काइंड ऑफ आप समझ सकते हैं कि वो अपने बॉर्डर्स को मैनेज कर पाएगा। यहां पर लिमिटेड फौज खड़ी होगी प्लेन्स की तो इन्वेजन रुक पाएगा, अदरवाइज मॉस्को में दोस्तों इन्वेजन बड़े आसानी से होगा। अब दोस्तों यहां पे आपको समझना होगा एक बात, क्या रशिया हमेशा से ऐसा ही था? नहीं, एक टाइम था जब रशिया वाज इनडिफेंसिबल। मॉस्को की अगर हम बात करें ना दोस्तों, तो आए दिन वहां पे हमला होता था, आए दिन वहां पे इन्वेजन हुआ करता था। मंगोल्स आए दिन वहां इन्वेड किए हैं, रेगुलरली इन्वेड करते थे, नीचे से वेस्ट से भी इन्वेजन होता था। उसके बाद क्या होता है, वहां पे पॉलिसी में बदलाव आता है। क्या पॉलिसी बदलती है? पॉलिसी की अगर हम बात करें दोस्तों, इवान दी टेरिबल जिसको कहा जाता है फर्स्ट जार, वो उभरता है और वो लेकर के आता है डॉक्ट्रिन ऑफ ऑफेंसिव डिफेंस जिसको आज के टाइम में कहा जाए तो कुछ वैसा ही ऑफेंसिव डिफेंस डॉक्ट्रिन लेके आता है। वो कहता है कि भाई अगर हमें मॉस्को को बचाना है, मॉस्को को बड़ा करना होगा, अपना जो कंट्रोल है वो दूर तक लेकर के जाना होगा कि दुश्मन हमारा क्या हो, मॉस्को इस प्रकार से एक रिंग्ड रहे, दूर दूर तक कोई दुश्मन कहीं से भी ना आ पाए। और धीरे धीरे इवान द टेरिबल क्या करता है, अपने टेरिटरी को बढ़ाता जाता है, बढ़ाता जाता है, और उसके बाद जो रशियन एम्पायर है दुनिया का सबसे बड़ा एम्पायर बन के उभरता है। जितने भी जो उसको इन्वेड किया करते थे वो सबको सब्जुगेट कर देता है, सिर्फ और सिर्फ एक वजह से कि मॉस्को में इन्वेजन ना हो। वो समझता है टेरिटरी बड़ा करो तभी तुम बच पाओगे, और अदरवाइज ये प्लेन्स में बहुत कठिन है बच पाना। यही कारण है दोस्तों रशिया की कुछ साइकोलॉजिकल नीड्स हैं जो आज भी हमको देखने मिलती हैं। दोस्तों ये सारी कहानी को हम आने वाले वीडियोस में कवर करेंगे, पर उससे पहले आप लोगों से मैं ये अनुरोध करूंगा उस वीडियो को लाने में मुझे और ज्यादा प्रोत्साहित करें। उसके लिए आप इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों के साथ जो इंटरेस्ट रखते हैं geopolitics में, जरूरी नहीं है विद्यार्थी हों, वो सभी जो इंटरेस्ट रखते हैं उन सब के साथ इसको शेयर करें। ये मेरा आप सभी से अनुरोध है। और कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में मुझे जरूर बताएं।